हरियाणा के उप मुख्यमंत्री दुष्यंत चौटाला ने कहा है कि हरियाणा में खरीफ सीजन की फसलों की खरीद पहली अक्टूबर से आरंभ होगी। सार्वजनिक वितरण प्रणाली यानी पीडीएस के तहत दिए जाने वाले बाजरे के लिए सरकार एक लाख साठ हजार मीट्रिक टन की न्यूनतम समर्थन मूल्य पर खरीद करेगी। बिजाई के रकबे को देखते हुए शेष उपज के लिए किसानों को भावांतर भरपाई योजना का लाभ दिया जाएगा, यानी बाजार भाव और MSP में जो अंतर होगा उस हिस्से को सरकार देगी। हरियाणा प्रमुख बाजार उत्पादक राज्य है। उधर अगले साल यानी 2023 को अंतर्राष्ट्रीय मोटा अनाज वर्ष के तौर पर मनाने का निर्णय लिया गया है, इसलिए सरकार इसे आम लोगों के खान पान का हिस्सा बनाना चाहती है, लेकिन दुर्भाग्य से मार्केट में इसका रेट MSP से भी कम मिलता है और कोई भी सरकार किसानों को पूरा बाजरा MSP पर खरीदने के लिए तैयार नहीं है। केंद्र सरकार ने बाजरे का न्यूनतम समर्थन मूल्य साढ़े तेईस सौ रुपये प्रति क्विंटल घोषित किया है। केंद्र सरकार के मुताबिक इस फसल की उत्पादन लागत प्रति क्विंटल बारह सौ अड़सठ रुपये पड़ती है। खुले बाजार में इसी के आसपास का रेट मिलता है। ऐसे में सरकार का पूरा बाजरा MSP पर खरीदने का दबाव रहता है, इसीलिए हरियाणा सरकार बाजरा की खेती को हतोत्साहित कर रही है। बाजरा के स्थान पर तिलहन और दलहन की खेती करने पर किसानों को प्रति एकड़ चार हजार रुपये की मदद दी जा रही है। हरियाणा में चरखी दादरी, भिवानी, रेवाड़ी, झज्जर, महेंद्रगढ़, नूंह और हिसार में बाजरा की खेती देखने को मिलती है। देश में बाजरा का सबसे बड़ा उत्पादक राजस्थान है, लेकिन यहाँ कई साल से न्यूनतम समर्थन मूल्य पर इसकी खरीद नहीं हो रही, इसलिए यहाँ पर किसान औने पौने दाम पर व्यापारियों को बाजरा बेचने पर मजबूर हैं। किसान महापंचायत के राष्ट्रीय अध्यक्ष की माने तो उनका कहना है कि पिछले करीब एक दशक से राजस्थान के किसान MSP पर बाजरा खरीद का इंतजार कर रहे हैं, क्योंकि केंद्र सरकार की पॉलिसी ही ऐसी है। वहीं उनका कहना है कि केंद्र सरकार कहती है कि जितना पीडी पीडीएस में वितरित करना है उतने के ही MSP पर खरीद करो। अगर बाजरा के साथ ऐसी पॉलिसी है तो धान और गेहूं के साथ भी ऐसी ही पॉलिसी होनी चाहिए। एक तरफ मोटे अनाजों को बढ़ावा देने की बात कही जाती है तो दूसरी ओर सभी किसानों का बाजरा MSP पर नहीं लिया जा रहा। आखिर मोटे अनाजों का फोकस कैसे बढ़ेगा? Bureau report, market times TV.